Hello everyone, welcome to JKALERTS. I hope you are doing well. So हमारा जो प्रैक्टिस सेशन चल रहा है उसको कंटिन्यू करेंगे और इस वीडियो में मैं आपके साथ फाइव और क्वेश्चंस डिस्कस करूंगा Time and Work से रिलेटेड। लास्ट वीडियो में मैंने फाइव क्वेश्चन डिस्कस किए थे आपके साथ, बट वो जो क्वेश्चन थे वो थोड़े इजी क्वेश्चन थे, सारे के सारे क्वेश्चन एलसीएम मेथड से सॉल्व हो गए थे। बट आज वाले जो क्वेश्चन हैं वो थोड़े से ट्रिकी हैं, टफ नहीं है, थोड़े से ट्रिकी हैं, एलसीएम मेथड से नहीं सॉल्व होंगे। क्लियर? एलसीएम मेथड से सॉल्व नहीं होंगे तो आपको मेन कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए Time and Work का, तभी ये क्वेश्चन सॉल्व हो पाएंगे। क्लियर? एक बार आप सारे के सारे स्क्रीनशॉट लेके ट्राई कर लें एंड then फिर मेरी एक्सप्लेनेशन सुन लें। क्लियर? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जितनी भी टाइप्स बनती हैं Time and Work में मैं सारे की सारी करवाने की कोशिश करूंगा। क्लियर? तो देखिए पहला क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है, आपको लगेगा थोड़ा सा ट्रिकी पहला। क्लियर? देखिए करना कैसे है इसको, पढ़ के सुनाता हूं एक बार मैं आपको। क्वेश्चन क्या है कि A takes twice as much time as B. देखो ए जो है वो बी से दो गुना ज्यादा टाइम लेता है, मतलब बी जितना भी टाइम लेता है ए जो है उससे दो गुना ज्यादा टाइम लेता है। ऐसा मान सकते हो आप कि बी अगर दो दिन लेता है काम को खत्म करने में तो ए जो है वो चार दिन काम चार दिन लेता है। क्लियर? इस तरह से इसने क्वेश्चन को बोला हुआ है। तो A takes twice as much time as B, clear, और thrice as much time as C to finish a piece of work. और जितना टाइम सी लेता है काम को खत्म करने में, ए जो है उससे तीन गुना ज्यादा टाइम लेता है। तो अगर सी जो है वो तीन दिन लेता है काम को खत्म करने में, तो जो ए है वो नौ दिन लेगा काम को खत्म करने में। ये मतलब है पहली दो लाइंस का। क्लियर? अब आगे उसने बोला है working together they can finish the work in two days. अगर ये मिलके काम करते हैं ए बी सी, तो ये सारे काम को दो दिन में काम खत्म कर लेते हैं। तो अब आपसे पूछ रहा है कि B can do the work alone in, B जो है वो कितने दिन में काम खत्म करेगा अगर वो अकेला काम करेगा। क्लियर? ये क्वेश्चन है। देखो तो एक बार आप खुद ट्राई कर लें। क्लियर? तो देखिए किस तरह से अप्रोच करना है इस क्वेश्चन को। तो यहां पे मैं लिख देता हूं, पहले तो उसने जो बोला हुआ है कि A takes twice as much time as B, तो मैं यहां पे लिख देता हूं ए और बी। तो यहां से क्या मैं टाइम की रेशियो निकाल सकता हूं, ए और बी की टाइम की रेशियो निकाल सकता हूं यहां से मैं, तो ऑफकोर्स निकाल सकता हूं क्योंकि उसने बोला है A takes twice as much time as B. तो यहां पे ए और बी की जो टाइम की रेशियो होगी वो टू is to one हो गई। I hope ये बात क्लियर हुई होगी। कुछ भी नहीं किया, बस जो पहली लाइन है उसको रेशियो की फॉर्म में लिख दिया, A takes twice as much time as B. Clear? देखो रेशियो भी यही रिप्रेजेंट कर रही है कि बी अगर एक दिन ले रहा है तो ए जो है वो दो दिन ले रहा है। क्लियर? बट रेशियो जो होती है वो सिंपलेस्ट फॉर्म में होती है, आपको पता होगा। क्लियर? तो ये होगी ए और बी की टाइम की रेशियो। तो अभी अगर लास्ट वीडियो किसी ने देखी होगी मेरी, उस उसमें मैंने आपको बताया था कि जो एफिशिएंसी होती है और जो टाइम होता है, एफिशिएंसी और जो टाइम होता है इनके बीच में जो रिलेशन होता है वो होता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशन। इनवर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब क्या हुआ कि अगर आपका अगर आप टाइम ज़्यादा ले रहे हो किसी काम को करने में, इसका मतलब ये हुआ कि आपकी जो एफिशिएंसी है वो कम है। क्लियर? और अगर आप किसी काम को करने में कम टाइम ले रहे हो, इसका मतलब आपकी एफिशिएंसी ज़्यादा है। तो इनके बीच में जो रिलेशन होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का होता है। तो अगर मुझे, मेरे पास ए और बी की टाइम की रेशो पता है, तो यहाँ से मैं क्या एफिशिएंसी की रेशो निकाल सकता हूँ। तो यहाँ से मैंने एफिशिएंसी की रेशो निकाल दी, तो वो क्या हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी। क्लियर? क्योंकि इनके बीच में जो रिलेशन होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का होता है। तो यहाँ से मैंने टाइम की रेशो निकाल दी और यहाँ से मैंने एफिशिएंसी की रेशो निकाल दी। क्लियर? अब बात कर लेते हैं ए और सी के कंपैरिजन में। क्लियर? क्योंकि ए और सी के बारे में भी उसने बोला है। के और सी के बारे में उसने क्या बोला है कि A takes thrice as much time as C. याद रखना, A takes thrice as much time as C. C जितना भी टाइम ले रहा है, ए जो है उससे तीन गुना ज्यादा ले रहा है। Clear? A takes A takes thrice as much time as C. तो यहां पे आप क्या करो, थ्री इस टू वन लिख दो। क्लियर? ये हो गई टाइम की रेशो। ए जो है वो तीन गुना टाइम ले रहा है जितना ले रहा है सी। क्लियर? तो यहां पे मैंने टाइम की रेशो निकाल दी किसकी, ए और सी की। तो यहीं से मैं एफिशिएंसी की रेशो भी निकाल सकता हूं ए और सी की। तो एफिशिएंसी की रेशो आएगी वन इस टू थ्री। क्लियर? तो यहां से मैंने इस वाले पार्ट से ए और बी की जो एफिशिएंसी की रेशो है वो निकाल दी, वो आई वन इस टू टू। और इस वाले पार्ट से ए और सी की जो एफिशिएंसी की रेशो है वो मैंने निकाल दी, वो आई वन इस टू थ्री। क्लियर? ये बात आपको क्लियर हुई होगी। अब आप रेशो को ध्यान से देखिए। क्लियर? देखो अब रेशो को ध्यान से देखिए, यहाँ पे ए और बी की एफिशिएंसी की रेशो दी है वन इस टू टू, और यहाँ पे ए और सी की एफिशिएंसी की रेशो कितनी दी है आपको, वन इस टू थ्री। क्लियर? वन इस टू थ्री। अब मुझे एक बात बताइए, देखो पहली वाली रेशो में ध्यान से देखिएगा, ए इस टू बी की रेशो कितनी है, वन इस टू टू। इसका मतलब ए जो है, ए को कौन सा नंबर रिप्रेजेंट कर रहा है, वन। क्लियर? और बी को कौन सा नंबर रिप्रेजेंट कर रहा है, टू। क्लियर? और नीचे वाली अगर मैं रेशो की बात करूं तो ए को कौन सा नंबर रिप्रेजेंट कर रहा है, वन, और सी को कौन सा नंबर रिप्रेजेंट कर रहा है, थ्री। क्लियर? अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, ऊपर वाली रेशो में भी यही कह रहा है कि जो ए की एफिशिएंसी है वो वन है, और नीचे वाले क्वेश्चन में भी, नीचे वाले रेशो में भी यही कह रहा है कि जो ए की एफिशिएंसी है वो वन है। तो ऑफकोर्स ये ठीक है इसका मतलब। क्लियर? क्योंकि ए जो है वो एक ही पर्सन है, तो इसकी एफिशिएंसी भी तो सेम ही होनी चाहिए। जो एफिशिएंसी यहाँ पे है वही एफिशिएंसी, एफिशिएंसी जो है वो यहीं पे होनी चाहिए। इसका मतलब यहाँ पे ठीक है। और अगर बाई चांस ये ठीक मतलब इक्वल ना होती, अगर यहाँ पे इनकी ये रेशो जो ए वाली जो वैल्यू है ये इक्वल ना होती तो हम क्या करते, तो हम इसको इक्वल बनाते। क्यों बनाते? क्योंकि बेसिकली जो ए है यहाँ पे और ए जो है यहाँ पे, ये दोनों सेम ही तो है, तो इनकी एफिशिएंसी भी सेम होनी चाहिए थी। क्लियर? तो बट यहाँ पे बाय डिफॉल्ट जो है वो सेम बन गई। क्लियर? तो यहाँ पे भी ए की एफिशिएंसी वन है, यहाँ पे भी ए की एफिशिएंसी वन है, तो इसका मतलब ए की एफिशिएंसी हम वन मान सकते हैं। इसका मतलब ए की एफिशिएंसी वन मान सकते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि ए जो है वो एक दिन में एक ही चेयर बना पा रहा है। अब मैं बात करता हूं बी की। देखो बी को कौन सी वैल्यू रिप्रेजेंट कर रही है, टू, और यहाँ पे कहीं बी है नहीं है, तो हम बी की एफिशिएंसी को टू मान सकते हैं। क्लियर? और सी की एफिशिएंसी को हम थ्री मान सकते हैं। क्लियर?
तो ये यहाँ से मैंने एफिशिएंसी निकाल दी और जैसे कल मैंने आपको कहा था कि अगर आपको एफिशिएंसी पता हो, क्लियर, तो आप मजे से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। क्लियर। तो अब एक बार मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, क्लियर, थोड़ा सा मे बी आपको ये ट्रिकी लगे। देखो क्वेश्चन में गिवन था कि A takes twice as much time as B, B जितना भी टाइम लेता है ए उससे दो गुना ज्यादा लेता है। तो यहां से मैंने टाइम की रेशियो निकाल दी ए और बी की, तो ए और बी की टाइम की रेशियो आई टू इज टू वन। और मैंने आपको बताया था कि एफिशिएंसी और टाइम की जो रिलेशन होता है वो होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। तो एफिशिएंसी की रेशियो यहां से मैं निकाल सकता हूं, वो आएगी वन इज टू टू, उल्टा हो जाएगा, क्लियर। फिर उसने बोला था A takes thrice as much time as C to finish a piece of work, और ए जो है तीन गुना ज्यादा टाइम लेता है सी से, तो ए और सी की जो रेशियो आई वो आई थ्री इज टू वन, क्लियर। और इनकी जो एफिशिएंसी आई वो आई वन इज टू थ्री, क्लियर। वही सेम रीजन, एफिशिएंसी और time are inversely proportional to each other, clear. तो इनकी जो रेशियो आई, जो एफिशिएंसी की रेशियो आई वन इज टू थ्री आई। फिर मैंने क्या कर दिया, ए और बी की रेशियो इस फॉर्म में लिख दी वन इज टू टू की फॉर्म में, और ए और सी की रेशियो ऐसे लिख दी वन इज टू थ्री। अब मैंने इसको ऑब्जर्व किया अच्छे से कि जहां पे जो ए है, ए को कौन सी वैल्यू रिप्रेजेंट कर रही है वन, और यहाँ पे ए को कौन सी वैल्यू रिप्रेजेंट कर रही है वन, क्लियर। अब देखो ए जो यहाँ पे है और ए जो यहाँ पे है ये दोनों सेम पर्सन है, तो अगर ये सेम पर्सन है तो इनकी एफिशिएंसी भी सेम होनी चाहिए। तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे सेम आ रही है, यहाँ पे भी एफिशिएंसी वन शो हो रही है और यहाँ पे भी एफिशिएंसी वन शो हो रही है, क्लियर। इसका मतलब हम मान सकते हैं कि ए की एफिशिएंसी वन है, क्लियर। और बी को कौन सी वैल्यू रिप्रेजेंट कर रही है टू, तो हम मान सकते हैं कि बी की एफिशिएंसी टू है। और अगर मान, मान लो कि, सॉरी, जो सी है, सी को कौन सी वैल्यू रिप्रेजेंट कर रही है थ्री, तो अब मान लो कि सी की एफिशिएंसी जो है थ्री। अब मैं आपको ये समझाना चाहता हूं कि अगर ये बराबर ना होता, जैसे अगर मान लो कि ऐसे होती ए और बी की रेशियो इस तरह से होती कि टू इज टू थ्री और ए इज टू सी की रेशियो होती थ्री इज टू फोर, इस तरह से होती। तो देखो यहाँ पे ए के सामने कौन सी वैल्यू रिप्रेजेंट कर रही है टू, और यहाँ पे ए को कौन सी वैल्यू रिप्रेजेंट कर रही है थ्री। ये तो पॉसिबल है ही नहीं है क्योंकि ए तो है, ए जो है वो सेम ही पर्सन है, तो यहाँ पे इसकी एफिशिएंसी टू बता रहा है और यहाँ पे इसकी एफिशिएंसी थ्री बता रहा है, जो कि गलत है। तो हमें क्या करना था, इस, इस वाली रेशियो में अगर इस तरह से बनती तो हम इसको बराबर करते। कैसे बराबर करते, देखो ये थ्री, थ्री है, इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, इसको भी टू से मल्टीप्लाई कर दो, ये टू है इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, इसको भी थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ पे बन जाएगी सिक्स और nine, six is to nine, और ये बनेगी सिक्स इज टू एट। तो अब देखो यहाँ पे रेशियो बन गई सिक्स इज टू नाइन और यहाँ पे बन गई सिक्स इज टू एट। अब ए की देखो एफिशिएंसी बराबर होगी कि नहीं होगी, तो अगर यहाँ पे बराबर नहीं बनती तो आप इस तरह से बराबर करते, बट हमें क्वेश्चन में ऐसा करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी बराबर बन गई है, क्लियर। अब देखो अब हमें क्या करना है, जैसे कि कल मैंने आपको कहा था कि अगर आपको टोटल वर्क और एफिशिएंसी पता हो तो आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। I repeat, अगर आपको टोटल वर्क और एफिशिएंसी पता हो तो आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। तो आप मेरी बात ध्यान से सुनिए, एफिशिएंसी तो मुझे सबकी पता चल गई, ए की भी पता चल गई, बी की भी पता चल गई, सी की भी पता चल गई, क्लियर। तो अब देखो उसने बोला क्या था कि working together they can finish the work in two days. अगर ये सारे मिलके काम करते हैं तो दो दिन में काम खत्म कर लेते हैं, ठीक है। अब मुझे एक बात बताइए, अगर ये मिलके एक दिन काम करेंगे ए बी सी, तो कितनी चेयर्स बना पाएंगे, मतलब कितना काम कर पाएंगे? तो देखिए ए जो है वो एक दिन में एक ही बना पाता है चेयर, बी जो है वो दो बना पाता है, सी जो है वो तीन बना पाता है। क्लियर? तो मतलब अगर ये तीनों मिलके काम करेंगे तो ये छह चेयर बना पाएंगे एक दिन में। क्लियर? एक दिन में ये छह चेयर बना पाएंगे। तो अगर दो दिन ये काम करेंगे तो कितना काम करेंगे, टू इंटू सिक्स। क्लियर? तो ये हो गया हमारा बारह चेयर्स। तो ये हमारा हो गया टोटल वर्क, क्योंकि उन्होंने बोला था कि अगर ये दोनों मिलके का, सारे मिलके काम करेंगे वर्किंग टुगेदर, तो ये सारा काम जो है वो दो दिन में खत्म कर सकते हैं। तो अगर ये एक दिन में छह बना रहे हैं तो दो दिन में कितना बनाएंगे, बारह। इसका मतलब टोटल काम कितना था, बारह। तो यहां से टोटल वर्क मुझे पता चल गया बारह आ गया। क्लियर? अब उसने पूछा क्या कि बी अगर अकेला काम करेगा तो कितने दिन में करेगा, तो बी की एफिशिएंसी देख लो आप। क्लियर? देखो अगर पूरा काम है बारह, टोटल काम है बारह जो कि मैंने यहां से निकाल लिया, क्लियर, और बी की एफिशिएंसी है टू, तो टोटल काम को आप बी की एफिशिएंसी से डिवाइड कर लो, तो देख लो कितना आएगा, सिक्स डेज। तो छह दिन लगेंगे बी अगर अकेला काम करेगा तो। क्लियर? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुझे समझाने में इतना टाइम लगा है, बट जब आपको एक बार कॉन्सेप्ट समझ आ जाएगा, ज्यादा से ज्यादा दस सेकंड लगेंगे। दस सेकंड भी बहुत ज्यादा बोल दिए मैंने। क्लियर? अगर आपकी प्रैक्टिस बहुत बढ़िया लेवल पे है तो इसको तो पांच सेकंड से ज्यादा लग ही नहीं सकते। क्लियर? क्योंकि कुछ कैलकुलेशन माइंड में ही हो जाती है। तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत अच्छा लेवल का क्वेश्चन था। इस तरह के क्वेश्चंस और ट्राई कीजिए। सो, तब तक आप नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई कीजिए, तब तक मैं रब कर लेता हूं इसको। अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, A works twice as fast as B. A जो है वो बी से दो गुना फास्ट है। अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ए की एफिशिएंसी बी की एफिशिएंसी से ज्यादा है, इसका मतलब ये हुआ। अब यहाँ पे जो ए और बी का कंपैरिजन दिया, ये टाइम का कंपैरिजन नहीं है, क्योंकि ऊपर वाले क्वेश्चन में टाइम का कंपैरिजन था। देख लीजिए ए ऊपर वाले क्वेश्चन में था कि A takes twice as much time as B, but अब सेकंड वाले क्वेश्चन में लिखा है कि A works twice as fast as B. Clear? तो ये क्वेश्चन दिया। आगे उसने बोला कि if B can complete a work in twelve days independently, अगर बी जो है अकेले बारह दिन में काम खत्म कर लेता है, पूरा काम बारह दिन में खत्म कर लेता है, तो आपको बताना है कि ए और बी जब मिलके काम करेंगे तो कितने दिन में काम खत्म होगा। Then the number of days in which A and B can together finish the work in how many days, ये क्वेश्चन है। क्लियर? सो देखिए क्या बोला हुआ इसने, A works twice as fast as B. A जो है क्लियर वो बी से दो गुना फास्ट है। तो आप इस क्वेश्चन में क्या कर सकते हो, देखो इस, इस तरह के क्वेश्चन आप इस तरह से भी कर सकते हो जैसे मैं बताने वाला हूं आपको। क्लियर? एक तो आप रेशियो बना के कर सकते हो जैसे मैंने आपको पीछे वाले बताया। क्लियर? क्योंकि पिछले वाले क्वेश्चन में, अ, टाइम की रेशियो दी थी, वहां से हमने एफिशिएंसी की रेशियो निकाल दी। इस क्वेश्चन में तो एफिशिएंसी की रेशियो हमें दे दी हुई है। क्लियर? तो एफिशिएंसी की रेशियो कितनी आई यहाँ पे, देखिए ध्यान से, ए और बी जो है उनकी जो एफिशिएंसी की रेशियो आई वो आई two is to one. Clear, वो आई टू इज टू वन। कैसे? A works twice as fast as B. Clear, B जितना भी काम करता है ए उससे दो गुना ज्यादा करता है। तो अगर बी एक चेयर बना पाता है तो ए जो है वो दो चेयर्स बना पाएगा। तो ये आ गई इनकी एफिशिएंसी की रेशियो। क्लियर, तो इसको आप एफिशिएंसी ही मान लो, ये बी की एफिशिएंसी है, ये ए की एफिशिएंसी है। क्लियर, अब उसने क्या बोला है, if B can complete a work in 12 days. Clear, अगर बी 12 दिन में काम खत्म कर लेता है तो ए और बी मिलके जब काम खत्म करेंगे तो कितने दिन में खत्म कर पाएंगे। तो जैसे कि मैं आपको बताता आ रहा हूं, आपको क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए एक तो एफिशिएंसी चाहिए जो कि हमारे पास आ गई, क्लियर, और एक चाहिए टोटल वर्क। अब हमारा मोटिव क्या रहेगा, टोटल वर्क निकालना। टोटल वर्क कैसे निकालेंगे, तो देखो टोटल वर्क यहीं से निकलेगा। जो उसने लाइन बोली है ना, if B can complete a work in 12 days independently, यहीं से टोटल वर्क निकलेगा। कैसे निकलेगा, देखो बी की अगर मैं बात करूं, बी जो है उसकी एफिशिएंसी है 1। एफिशिएंसी का मतलब वो एक दिन में एक ही चेयर बना पा रहा है, तो बी की एफिशिएंसी है 1। क्लियर, एक दिन में वो एक ही बना पाता है, तो मुझे पता वो 12 दिन काम करता है और 12 दिन में काम खत्म कर लेता है। तो इसका मतलब 12 दिन में उसने कितना काम किया होगा, एक दिन में वो एक करता है तो 12 दिन में कितना करेगा, 12 इंटू वन दैट इज 12। तो टोटल वर्क हमारा आ गया 12। आपने क्या किया, बी का जितने भी उसने दिन लिए थे उसकी एफिशिएंसी से मल्टीप्लाई कर दिया, वो हमारा आ गया टोटल वर्क। क्लियर, तो ये आ गया हमारा टोटल वर्क। अब उसने क्या बोला कि ए और बी जब मिलके काम करेंगे तो कितने दिन में काम खत्म होगा। तो देखो हमारा काम टोटल कितना है, 12, टोटल वर्क कितना है 12, जो कि हमने निकाल दिया। अब ए और बी मिलके काम करेंगे और ए और बी जब मिलके काम करेंगे तो उनकी एफिशिएंसी कितनी होगी पर डे, वो होगी 3, क्योंकि ए भी आ जाएगा काम करने, वो बनाता है 2 चेयरें, और बी भी आ जाएगा काम करने, वो बनाता है 1 चेयर। तो एक दिन में कितनी चेयर्स बन जाएंगी, 3 चेयर्स बन जाएंगी। बनानी कितनी है 12, एक दिन में बन रही है 3, तो इसको डिवाइड कर लो तो आ जाएगा 4 डेज। तो 4 दिन लगेंगे, क्लियर, काम खत्म करने में अगर ए और बी मिलके काम करेंगे तो। क्लियर, बहुत ईजी क्वेश्चन था, बस एफिशिएंसी बनानी है, जैसे ही एफिशिएंसी मिल जाए टोटल वर्क निकालना है, टोटल वर्क निकल बन जाए तो बस जो क्वेश्चन मैं बोला है उसको सॉल्व कर लो। I hope ये क्वेश्चन समझ आया होगा, इजी क्वेश्चन था। क्लियर, अब हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए क्या कह रहा है कि 20 women can do a work in 16 days. 20 women जो हैं वो 16 डेज में काम खत्म कर लेती हैं। क्लियर, एंड आगे उसने बोला है 16 man can complete the same work in 15 days, और 16 मैन जो है सेम काम को 15 दिन में खत्म कर लेते हैं। तो आपको बताना है कि जो एक मैन है और एक जो वुमेन है उसकी जो कैपेसिटी की रेशियो है वो कितनी है, मतलब उसकी एफिशिएंसी की रेशियो पूछ रहा है, उसकी एफिशिएंसी की रेशियो पूछ रहा है। तो आप मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। देखो वुमेन, यहाँ पे मैं वुमेन ले लेता हूँ और यहाँ पे ले लेता हूँ मैं मैन। क्लियर, यहाँ पे ले लेता हूँ मैन। अब देखो वुमेन की मैं एफिशिएंसी मान रहा हूँ छोटा डब्ल्यू चेयर्स पर डे, क्लियर। और मैन की मैं मान रहा हूं छोटा एम चेयर्स पर डे, ये मैंने इनकी एफिशिएंसी मान ली। ध्यान से सुनिएगा मैं क्या बोल रहा हूं। यहाँ पे दो लोगों का रोल है, एक है विमेन और एक है मैन। तो मैंने क्या किया कि विमेन की जो रेशियो है वो मान ली डब्ल्यू, सॉरी जो उसकी पर डे एफिशिएंसी है वो मान ली डब्ल्यू, क्लियर। और मैन की जो एफिशिएंसी है पर डे वो मान ली एम, क्लियर। ये है एफिशिएंसी, याद रखना। चेयर्स पर डे मतलब इनका जो काम है वो चेयर्स बनाने का है, इसलिए मैंने यहाँ पे चेयर्स पर डे लिखा हुआ। अब देखो उसने क्या बोला है, twenty women can do a work in sixteen days. अब मेरी बात सुनिए, अगर एक औरत एक दिन में डब्ल्यू चेयर्स बना पाती है तो मुझे बताओ ट्वेंटी वुमेन्स कितनी बना पाएंगी? तो ट्वेंटी डब्ल्यू बना पाएंगी, है ना। एक वुमेन अगर एक दिन में डब्ल्यू चेयर बना पाती है, क्लियर, तो ट्वेंटी वुमेन एक दिन में कितनी बना पाएंगी? ट्वेंटी डब्ल्यू बना पाएंगी। तो ये आई एक दिन की एफिशिएंसी इन बीस औरतों की, क्लियर। ये जो ट्वेंटी डब्ल्यू आई ये एफिशिएंसी है बीस औरतों की, क्लियर, एक दिन की। अब ये ट्वेंटी वुमेन्स कितने दिन में काम खत्म कर लेती हैं? सोलह दिन में काम खत्म कर लेती है। तो मुझे एक बात बताओ, एक दिन में ये औरतें ट्वेंटी डब्ल्यू काम कर रही हैं तो सोलह दिन में कितने करेंगी? सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो आपको पता है जब हम एफिशिएंसी से टाइम को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आ जाता है टोटल वर्क। तो इसका मतलब औरतों ने काम कितना किया? इतना किया, क्लियर। I repeat, देखो मैंने क्या किया था कि जो वुमेन थी उनकी जो एफिशिएंसी थी वो डब्ल्यू मानी थी और जो मैन है उनकी जो एफिशिएंसी थी वो एम मानी थी। अब मुझे एक बात बताओ, एफिशिएंसी का मतलब होता है एक दिन में कितनी चेयर्स बनती हैं, एक दिन में कितना काम होता है, उसी को एफिशिएंसी कहते हैं। तो एक वुमेन की एफिशिएंसी डब्ल्यू है तो बीस वुमेन की एफिशिएंसी कितनी होगी? ट्वेंटी डब्ल्यू होगी एक दिन में। इसका मतलब एक दिन में ट्वेंटी डब्ल्यू चेयर्स बन रही हैं बीस औरतों द्वारा। तो मुझे एक बात बताओ, उन्होंने कहा है कि ट्वेंटी वुमेन जो है वो काम को सोलह दिन में खत्म कर लेती हैं, तो ये सोलह दिन तक काम करती रहेंगी इस एफिशिएंसी के साथ। तो इस एफिशिएंसी के साथ जब सोलह दिन तक काम करती रहेंगे तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? टोटल वर्क आ जाएगा, क्लियर। तो ये हमारा आ गया टोटल वर्क। अब आके अब बात करते हैं मेंस के बारे में। मैन क्या कह रहे हैं कि sixteen man can complete the same work in fifteen days. अब देखो बात यह है कि जितना काम ये औरतें कर रही हैं उतना ही काम जो है ये मर्द भी कर रहे हैं, क्लियर। अब क्वेश्चन क्या है, देखिए ध्यान से सुनिए। Sixteen man can complete the same work in fifteen days. Sixteen man जो है वो पंद्रह दिन में काम खत्म कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे माना हुआ है कि मैन की जो एफिशिएंसी है वो है M chairs per day, clear. तो अगर एक मैन एम चेयर्स बनाता है एक दिन में तो सिक्सटीन मैन कितनी बनाएंगे? सिक्सटीन मैन बनाएंगे सिक्सटीन एम एक दिन में। तो ये सिक्सटीन एम क्या है? ये सिक्सटीन एम है सिक्सटीन मैन की एफिशिएंसी। क्लियर, ये सिक्सटीन एम क्या है, ये सिक्सटीन मैन की एफिशिएंसी है। और ये सिक्सटीन मैन कितने दिन में काम खत्म कर लेते हैं, पंद्रह दिन में। तो ये यहाँ पे आप पंद्रह से मल्टीप्लाई कर लो, जो भी आएगा ये आ जाएगा वर्क। और क्वेश्चन में गिवन है कि ये दोनों सेम काम कर रहे हैं, इसका मतलब हम इसको कर सकते हैं इक्वेट, क्योंकि जितना काम ये है उतना ही काम ये है। क्लियर, तो हम कर सकते हैं इक्वेट क्योंकि ये बराबर बराबर काम कर रहे हैं। अब आपको कुछ भी नहीं करना है, बस सॉल्व करना है। तो अगर यहाँ से सिक्सटीन और सिक्सटीन कट गया, क्लियर, यहाँ पे फाइव थ्री जा, यहाँ पे फाइव फोर जा। क्लियर, अब मैन अपॉन डब्ल्यू और रेशियो आई फोर इस टू थ्री। तो ये जो मैन और डब्ल्यू की रेशियो आई वो आई फोर इस टू थ्री। और ये एम और डब्ल्यू क्या थे, ये थे एफिशिएंसी। क्लियर, ये थी वुमेन और मैन की एफिशिएंसी। तो इसका मतलब वुमेन अगर तीन चेयर्स बना पा रही है, क्लियर, तो मैन जो है वो चार चेयर्स बना पा रहे हैं एक दिन में। ये हुई मैन और वुमेन की जो इनकी कैपेसिटी की रेशियो है वो, मतलब इनकी जो पर डे एफिशिएंसी की रेशियो है वो। तो बहुत इजी क्वेश्चन है, सिर्फ समझाने में टाइम लगेगा। आप देख लो एक स्टेप में ये क्वेश्चन खत्म हो गया। तो ये चीज तो आपको लिखनी है नहीं, ये तो आपको दिमाग में रखनी है कि जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए आपको वुमेन की जो पर डे एफिशिएंसी उसको डब्ल्यू मान लो, और जो मैन की रेशियो है, सॉरी जो मैन की पर डे एफिशिएंसी है उसको एम मान लो, और बस इस तरह से टाइम एंड वर्क का कॉन्सेप्ट यूज करके निकाल लो। क्लियर, तो मतलब जस्ट पांच सेकंड में ये क्वेश्चन खत्म होना जा-, हो जाना चाहिए। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, A and B can do a job together in seven days. A और बी मिल के काम जब करते हैं तो सात दिन में काम खत्म कर लेते हैं। क्लियर, जो भी काम है सात दिन में काम खत्म कर लेते हैं। अब इसने आगे क्या बोला है कि A is one three by four times as efficient as B. B जितना भी एफिशिएंट है, ए जो है उससे वन थ्री बाई फोर टाइम्स ज्यादा एफिशिएंट है। क्लियर, तो अब आपको बताना the same job can be done by A alone in. तो अगर ए अकेला काम करेगा, क्लियर, ए अगर अकेला काम करेगा तो कितने दिन में काम खत्म हो पाएगा। तो यहां से पहले जो एफिशिएंसी वाला रिलेशन है ना उससे कुछ कंक्लूड कर लेते हैं, फिर हमें पता चल जाएगा, क्योंकि हमारा मोटिव यही रहता है कि एफिशिएंसी और टोटल वर्क मिल जाए, एफिशिएंसी और टोटल वर्क मिल जाए, समझो क्वेश्चन वहीं पे खत्म। क्लियर, तो देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं ए लिख देता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बी। क्लियर, उसने बोला कि A is one three by four times as efficient, efficient as B. तो आप बी की एफिशिएंसी कुछ भी मानो, बी की एफिशिएंसी कुछ भी मानो आप, क्लियर, कुछ भी मानो। मैं मान लेता हूं कि बी जो है वो फोर चेयर्स बनाता है पर डे, बी जो है वो फोर चेयर्स बनाता है पर डे। तो मुझे बताओ ए कितनी बनाएगा। तो ए उसने बोला हुआ है कि A is one three by four times as efficient as B, इसका मतलब one three by four times as efficient as B. B कितना बनाता है, चार। तो इसको सॉल्व करो, four seven by four into four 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 cancel, that is seven chairs per day. यहां से मैंने निकाल लिया कि ए की एफिशिएंसी कितनी है, सात, क्लियर, चेयर्स पर डे।
आप कुछ भी मान सकते हो। यहाँ पे मैंने फोर इसलिए माना है क्योंकि मुझे दिख रहा था नीचे डिनोमिनेटर में फोर है, तो मुझे कुछ ऐसा नंबर सोचना था जिसके साथ मैं फिर मल्टीप्लाई करूँ वो कैंसिल हो जाए। ऐसा तो मैं वन भी मान सकता हूँ, बट फिर ये जो ए की एफिशिएंसी आनी थी ये आनी थी फ्रैक्शन में, जो कि मैं चाहता नहीं था। क्लियर? मैं चाहता था कि एक एग्जैक्ट नंबर आ जाए, फ्रैक्शन ना आए, इसलिए मैंने यहाँ पे बी की एफिशिएंसी फोर मान ली। आप एट भी मान सकते थे क्योंकि आपको पता है फोर से एट कट जाएगा, ट्वेल्व भी मान सकते थे। तो जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए कि A is one three by four times as efficient efficient as B, तो आप इसके डिनोमिनेटर को देखो। क्लियर? और डिनोमिनेटर जो भी है उसका मल्टीपल जो है उसकी जो दूसरा वाला इंसान है उसकी एफिशिएंसी मान लो, उसका मल्टीपल, जैसे फोर का मल्टीपल फोर है, क्लियर, तो इसको मान लो, अब कुछ भी नहीं जाएगा। तो मैंने बी की एफिशिएंसी फोर चेयर्स पर डे मानी तो ए की एफिशिएंसी आ गई seven chairs per day. Clear? क्योंकि उसने बोला था A is one three by four times as efficient as B, तो यहां से मैंने सॉल्व किया तो सेवन चेयर्स पर डे आ गई। तो अब ए और बी की एफिशिएंसी मुझे पता चल गई है। अब मेरा काम है दूसरा टोटल वर्क निकालना, और टोटल वर्क निकालने के लिए उसने कोई ना कोई कंडीशन मुझे जरूर दी होगी। और जैसे पहली जो लाइन उसने बोली हुई है कि A and B can do a job together in seven days, A और बी दोनों मिलकर सात दिन में काम खत्म कर लेते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अगर ए और बी एक दिन में कितना काम करते हैं, अगर वो मुझे पता चल जाए तो उसको मैं सेवन से मल्टीप्लाई कर लूंगा और मुझे टोटल वर्क मिल जाएगा। तो देखो ए एक दिन में सात चेयर्स बनाता है, बी जो है वो एक दिन में चार चेयर्स बनाता है। इसका मतलब अगर ये दोनों मिलकर काम करेंगे तो एक दिन में कितनी चेयर्स बनेंगी, ग्यारह। इसका मतलब ए और बी की एफिशिएंसी कितनी है, ग्यारह है। क्लियर? ए और बी की एफिशिएंसी कितनी है, ग्यारह, और ए और बी दोनों मिलकर काम कितने दिन में खत्म कर रहे हैं, सात दिन में। तो अगर ग्यारह की एफिशिएंसी के साथ वो सात दिन काम करते रहेंगे तो कितना काम करेंगे, सेवेंटी सेवन। तो टोटल वर्क हमें पता चल गया सेवेंटी सेवन। बस अब उसने पूछा क्या, उसने पूछा है कि बताओ ए कितने दिन में काम खत्म करेगा अकेला, अकेला। तो देखो ए की एफिशिएंसी कितनी है, ए की एफिशिएंसी है सात। तो आप क्या करो, टोटल वर्क को ए की एफिशिएंसी से डिवाइड कर दो, ए की एफिशिएंसी है सेवन, तो सेवन और सेवेंटी सेवन कट गया, ये आ गया इलेवन। इसका मतलब ग्यारह दिन लगेंगे ए को पूरा काम खत्म करने में अगर वो अकेला काम करेगा तो। क्लियर? तो ये क्वेश्चन है, बहुत ईजी क्वेश्चन है। मैंने क्या किया, पहले एफिशिएंसी निकाली, फिर टोटल वर्क निकाल दिया, और टोटल वर्क जैसे निकाला जो उसने पूछा है उस तरह का सॉल्व कर लीजिए। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, क्लियर। फिर एक मैं मतलब एक वीडियो में ऐसी बनाऊंगा जिसमें आपको सारे क्वेश्चंस मैं खुद करने के लिए दूंगा, उसके आंसर्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में देना। क्लियर? जब मैं थोड़ी ज़्यादा प्रैक्टिस करवा लूँगा, मतलब ट्वेंटी के करीब क्वेश्चंस आपको करवा लूँगा अलग अलग टाइप्स के, तो फिर मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लाऊंगा जिसमें सारे के सारे क्वेश्चंस होंगे। क्लियर? अलग अलग तरह के, और वो सारे क्वेश्चंस आपने खुद करने और अपना जो आंसर होगा वो कमेंट सेक्शन में देने। अब देखो लास्ट क्वेश्चन है हमारा, A can do a piece of work in ten days and B can do the same work in twenty days. देखो जैसे मैंने आपको कहा था कि अगर हमें इंडिविजुअल इंडिविजुअल टाइम पता चल जाए, जैसे इस क्वेश्चन में दिया कि ए किसी काम को दस दिन में खत्म कर लेता है, बी किसी भी काम को बीस दिन में खत्म कर लेता है, तो आप यहाँ से एलसीएम मेथड यूज कर सकते हो। तो ये वाला आ गया हमारा एलसीएम मेथड वाला क्वेश्चन।
क्लियर। तो ए जो है कितने दिन में काम खत्म करता है, 10 दिन में खत्म करता है। बी जो है वो 20 दिन में काम खत्म करता है। अब आगे उसने बोला है with the help of C they finish the work in 4 days, but अगर ये दोनों सी की हेल्प लेते हैं, याद रखना with the help of C they finish the work in 4 days, तो यहाँ पे ये गलती मत करना कि सी जो है वो 4 दिन लेता है। यहाँ पे क्वेश्चन में ऐसा नहीं बोला, उसने बोला with the help of C, जब वो सी की हेल्प लेते हैं तो ये जो है ये 4 दिन में काम खत्म कर लेते हैं। इसका मतलब ये जो है ये ए बी और सी की एफिशिएंसी हमें दी हुई है, सॉरी टाइम दिया हुआ है, एफिशिएंसी नहीं, हमें ये टाइम दिया हुआ है। तो यहाँ से हमने ये चीज़ निकाल ली। आपको पता है ए जो है वो पूरे काम को 10 दिन में खत्म कर लेता है, बी जो है वो पूरे काम को 20 दिन में खत्म कर लेता है, और जब वो सी की हेल्प लेते हैं तो वो काम को 4 दिन में खत्म कर लेते हैं। अब आपको क्या करना है, आपको वहाँ एज्यूम करना होता है टोटल वर्क, और मैंने आपको क्या कहा था टोटल वर्क कैसे एज्यूम करना है, टोटल वर्क एज्यूम करना है आपको इनको इनका एलसीएम लेके। तो देखो एलसीएम कितना आएगा, 10, 20 और 4 का एलसीएम कितना आएगा, तो यहाँ से आप निकाल लो एलसीएम, तो आएगा 20 एलसीएम। क्लियर, यहाँ पे एलसीएम कितना आ गया, 20 आ गया। अब देखो अब यहाँ से आप एफिशिएंसी निकाल सकते हो। एफिशिएंसी कितनी आएगी, 20 डिवाइडेड बाय 10 मतलब 2। इसका मतलब ए की एफिशिएंसी कितनी है 2, इसका मतलब ये हुआ कि एक दिन में वो 2 चेयर्स बना पा रहा है। बी की एफिशिएंसी देखूं तो वो है 1, 20 को 20 से डिवाइड कर लो, और ए प्लस बी की प्लस सी की एफिशिएंसी कितनी है 20 प्लस 4, 20 divided by 4 that is 5। Clear. तो यहाँ से मुझे ए की एफिशिएंसी भी पता चल गई, बी की एफिशिएंसी भी पता चल गई, और A plus B plus C की एफिशिएंसी भी पता चल गई। अब उसने क्या बोला था कि C can do the work in how many days working alone, अगर सी अकेला काम करता है तो कितने दिन में काम खत्म कर पाएगा। तो देखो टोटल वर्क तो मुझे पता है, यहाँ से टोटल वर्क तो मैंने निकाल लिया। अब मुझे सी की एफिशिएंसी निकालनी है, और सी की एफिशिएंसी जैसे निकलेगी मैं टोटल वर्क को सी की एफिशिएंसी, एफिशिएंसी से डिवाइड कर लूंगा और मुझे आंसर मिल जाएगा। तो आप देखो सी की एफिशिएंसी कैसे निकालनी है। देखो यहाँ पे A plus B plus C की एफिशिएंसी कितनी है 5, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा A plus B plus C की एफिशिएंसी जो है ये 5 है, ए की एफिशिएंसी 2 है, बी की एफिशिएंसी 1 है, सी की एफिशिएंसी यहाँ से निकल जाएगी, सी की एफिशिएंसी आ जाएगी 2। क्लियर, सी की एफिशिएंसी आ जाएगी 2 और टोटल, टोटल वर्क है 20। क्लियर, और सी की एफिशिएंसी, एफिशिएंसी है 2, तो इसका मतलब उसको 10 दिन लगेंगे काम को खत्म करने में। तो ये क्वेश्चन था। क्लियर, बहुत इजी क्वेश्चन था, बट इसमें इस क्वेश्चन को ध्यान से एक बार आपको अच्छे से रीड करना है। क्वेश्चन की अगर वर्डिंग समझ आ जाए फिर क्वेश्चन तो सॉल्व हो जाएगा। क्लियर, तो इस तरह के क्वेश्चंस और ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। क्लियर, तो उस तरह का क्वेश्चन मैं फिर नेक्स्ट वीडियो में आपको करवा दूंगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.